Welcome back, this is Today's Wits and I'm AshutoshSir. So B third year यानी मेरे साथ वाले। इससे पहले मैंने लक्ष्मण पढ़ा दी, पढ़ लिया नहीं पढ़ा पता है मुझे। इससे पहले फिर मैंने जो है लक्ष्मण पहले पढ़ाई थी, उसके बाद मैंने पढ़ाई एन इंट्रोडक्शन कमला दास की थी, ठीक है। अगर लक्ष्मण को हटा देते हैं और कमला दास की पोएम लेते हैं एन इंट्रोडक्शन, ठीक है। और इस पोएम को जो आज मैं पढ़ाने वाला हूँ Hunger by Jayanta Mahapatra, दोनों पोएम रिलेटेबल, बहुत रिलेटेबल है। एक ही चीज़ बात करते हैं, एक ही चीज़ पे, किस पे? फीमेल पे। ध्यान दीजिएगा, मैं एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ये कहीं भी नहीं मिलेगा। तो दोनों पोएम रिलेटेबल है, एक ही चीज़ पे बात करते हैं, बट अलग अलग प्रोस्पेक्ट पे। मतलब एक ने किसी और चीज़ पे बात की है और एक ने किसी और चीज़ पे बात की है। तो मैं भी इसको पढ़ाऊँगा और फिर लास्ट में मैं कंपैरिजन देने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा सा दूंगा, अगर आपको लगे कि कंपैरिजन ज़रूरी है तो कमेंट करिएगा, फिर दोनों पोएम का कंपैरिजन की एक वीडियो बना देंगे, ठीक है। और आज की वीडियो सीरियसली होके आराम से, आपके पास पोएम है कि नहीं है, पहले पोएम नोट कर लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है। यहाँ पे भले ही लिख के आएगा लेकिन नहीं आया, मतलब वो वो बात नहीं आएगी। आपके पास पोएम होनी चाहिए, फिजिकल वे में होनी चाहिए। ये नहीं कि हाँ आपने किसी जो है मोबाइल में लिखा हुआ कहीं लिखा हुआ नहीं चलेगा। फिजिकल वे में ज़्यादा लाइन नहीं, इक्कीस लाइनें लिख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ मैंने, पहले आप लिख लीजिए, पहले पोएम को लिख लीजिए, उसके बाद वीडियो को प्ले करिएगा, क्योंकि बहुत मेन पोएम है, एक एक वर्ड पे आपको पेंसिल की ज़रूरत पड़ेगी ज़रूर, ठीक है। हो गया, क्लियर हो गया, समझ में आ गया? तो लिख लिया होगा आपने, मैं उम्मीद करता हूँ मेरी बात को सीरियसली सुन रहे होंगे और इस पोएम को पहले आपने लिख लिया होगा, ठीक है। हालांकि मैंने अनाउंस कर दिया था कि पोएम आने वाली है, आपने थोड़ा बहुत लिख लिया होगा, पढ़ भी लिया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये पोएम जो है 1976 में, कब? 1976 में, ठीक है, क्लियर है। उस समय ये पब्लिश हुई थी और पब्लिश जो कलेक्शन था, जिसमें जयंत महापात्रा जी का कलेक्शन था, उस कलेक्शन का नाम था अ रेन ऑफ राइट्स। क्या नाम था? अ रेन ऑफ राइट्स। इस कलेक्शन में ये पोएम पब्लिश हुई थी, ठीक है। अब ये प-, ये जो पोएम का जो थीम है, मैं थीम के बारे में बात नहीं करूंगा, हालांकि बोलना चाहिए थीम क्या है, लेकिन पोएम पढ़ते पढ़ते अगर थीम समझेंगे तो ज़्यादा याद रहेगी थीम, ठीक है। क्लियर हो गया? चलिए स्टार्ट करते हैं। एक एक लाइन को ध्यान से समझेंगे, मैं समझाऊंगा नहीं, मैं भी आपसे क्वेश्चन पूछूंगा क्या मतलब हुआ, और आप भी अपनी दिमाग लगा के उस समय अपने आप सोचिएगा कि ये मतलब होगा, फिर देखिएगा मैं क्या मतलब बताता हूँ, ठीक है। क्लियर हो गया? चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें वैसे जो चार स्टैंजा हैं, पाँच पाँच लाइन के हैं, आखिरी वाले स्टैंजा में छः लाइन है, ठीक है। यानी कितनी लाइन हो गई? ट्वेंटी वन लाइन्स हो गई। क्लियर हो गया? आगे चलते हैं। तो पहला स्टैंजा, It was hard to believe the flesh was heavy on my back. पहली चीज़, it was hard to believe, hard to believe को अंडरलाइन करिए, ठीक है। द कोई काम का नहीं है, फ्लेश, फ्लेश को गोला कर लिए, was heavy on my back, on my back को अंडरलाइन कर लीजिए। तीन चीज़ समझनी है हमें इस पहली लाइन में। पहली क्या, हार्ड टू बिलीव, यानी उस चीज़ को मानने में बहुत प्रॉब्लम होना, मतलब एक अनबिलीवेबल चीज़ को भी बिलीवेबल मानना, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये वॉज है, मतलब बहुत पहले से है, ठीक है। क्लियर हो गया कि कोई चीज़ है जो किसी चीज़ के बहुत डीप, प्रोफाउंड, गहराई में है और उसको मानने से कोई इनकार कर रहा है, ठीक। The flesh, flesh मतलब होता है मांस, ठीक है, ठीक है, तो मतलब ये क्लियर है, मांस ही होता है। Was heavy on my back, बहुत भारी है, ऑन my back यानी पीठ पे, <laughs> ठीक, यही मतलब निकल रहा है ना। देखिए नाम नॉर्मल मतलब यही निकल रहा है, पर आप इसको पोएटिक वे में समझते हैं। कोई ऐसी चीज़ है जो मानने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, it is hard to believe, ये तो समझ में आ रहा है, पहली लाइन में कोई ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। The flesh was heavy on my back, यहाँ फ्लैश एक नीड है, क्या है, एक ज़रूरत है, और वो ज़रूरत किस चीज़ की है, वो एक इंसानी शरीर की ज़रूरत है, कि हमारी बॉडी भी मांस होता है ना, तो उस ज़रूरत को यहाँ पे फ्लैश अपने आप में दिखा रहा है। It was hard to believe the flesh was heavy, और जो हैवी वर्ड है वो नीड की इंक्रीमेंट को दिखा रहा है, कितनी ज़्यादा ज़रूरत। जब आपको, जब आपको भूख बहुत लगती है तो शरीर ऐसा लगता है नहीं बहुत ज़्यादा भूख लग रही, तो आप उस बहुत ज़्यादा वर्ड को शो करने के लिए आप, आपने हैवी वर्ड यूज़ किया, बहुत भारी है। समझ में आ गया। It was hard to believe the flesh was heavy on my back. पीठ, अब जब हम आगे चलते हैं तो पीठ पीछे होती है ना, यानी अगर हम टाइम लाइन को देखें तो हमारा जो चेहरा होता है वो फ्यूचर की तरफ है और हम वही प्रेजेंट में हैं, और जो हमारी बैक है वो पास्ट है। क्लियर हो गया। तो बैक यानी पास्ट, यानी पास्ट एक्सपीरियंस, यानी मेमोरीज, यानी यादें। समझ में आ गया। फिर से पढ़ते हैं। It was hard to believe the flesh was heavy on my back. ये मानना बहुत मुश्किल है कि मेरी, मैंने अपनी यादों में जो भी, जो मेरा एक्सपीरियंसेस रहा है पास्ट का, उस एक्सपीरियंस में मैं कैसे गुजरा हूँ, किस नीड से गुजर के मैं यहाँ पे अभी जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, यानी जो पोएट बात कर रहा है उस वक्त वो मानने से कितना इनकार कर रहा है उस नीड को, उस ज़रूरत को, किस चीज़ की ज़रूरत को, बॉडी की ज़रूरत को। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं।
The fisherman said, पहले लाइन जो पहली लाइन थी कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन सेकंड लाइन डायलॉग वे में लिखी गई क्योंकि the fisherman said के बाद आया है कोलन, तो डायलॉग वे में लिखी गई है। The fisherman said will you have her carelessly, normal मतलब निकालते हैं। fisherman ने कहा क्या तुम उसे रखोगे, will you have her, क्या तुम उसे रखोगे, carelessly, ना कोई चिंता करते हुए। ठीक है, समझ में आ गया, ये नॉर्मल इंग्लिश थी, वर्ड टू वर्ड। आप समझते हैं कि जब ये पहली लाइन सोची समझी जा रही थी, बोली जा रही थी, तब वो जो पोएट था उसकी सिचुएशन प्रेजेंट टाइम में एक बोट के ऊपर थी, क्योंकि वो हमें सेकेंड लाइन से पता चलता है। क्लियर हो गया कि सेकेंड लाइन से हमें ये पता चला कि फर्स्ट लाइन में जो बोला गया है वो बोट पे बैठ के बोला गया था, the fisherman said, ठीक है, will you have her, do you want sex, if you want then you can do. ये समझ में आया लाइन, ये इतनी लाइन इतने में लिखी गई है, ये will you have her. और जो carelessly वर्ड है वो बहुत ही शार्पली लिखा है जयंत पात्रा ने। carelessly वो वर्ड वहाँ पे वो ये शो कर रहा है कि उसे कोई फिक्र नहीं है, किसी चीज़ की फिक्र नहीं है, उस लड़की की फिक्र नहीं है। We don't know वो लड़की कौन है, हम लोग को नहीं पता क्योंकि हर तो आया है, ठीक है। हम लोग हालांकि पोयम में ये बात रिवील बाद में की जाती है, हालांकि पता पहले होना चाहिए तो ज़्यादा आसान हो जाता, ठीक है। अब देखिए, will you have her, क्या तुम उसके साथ करना चाहते हो, सेक्स करना चाहते हो, अगर करना चाहते हो तो तुम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे जो हर है वो डॉटर है, उसी fisherman की बेटी है। ये बात हमें बाद में पता चलेगी, लेकिन अगर शुरुआत में पता चल जाए या पता होती तो ज़्यादा समझने में आसानी होती, ठीक है। हम आपको बता दे रहे हैं पहले से कि वो उसकी बेटी है, ठीक। दो लाइन हो गई क्लियर कि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता fisherman को, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ भले ही वो फादर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए trailing his nets, लेकिन जब वो, वो डायलॉग बोल रहा था वो आईएनजी फॉर्म में, मतलब trailing, वो डायलॉग बोलते हुए वो एक कार्य भी कर रहा है। कौन सा कार्य कर रहा है? Trailing his net. Net माने जाल होता है, trailing मतलब होता है, ट्रेल मतलब होता है खींचना, यानी जाल को पानी से खींच रहा है। तभी मैंने कहा कि बोट में है। आपने क्यों नहीं पूछा कि बोट में कैसे पता चला बोट में, वो किनारे में भी तो हो सकते हैं। आप समझ में आया वो बोट में क्यों? क्योंकि trailing his net, क्योंकि वो अपने नेट को खींच रहा है, पानी से बाहर खींच रहा है। एंड his nerves, और साथ ही साथ अपनी नसों को भी खींच रहा है। आप इसका क्या मतलब है, नसों को कैसे खींचेगा वो? कुछ आ रहा क्लियर नहीं आ रहा? देखिए यहाँ पे trailing his, जब आप कोई चीज़ खींचते हैं तो आपकी बॉडी एक पुलिंग एक्शन में होती है और पुलिंग एक्शन में फोर्स लगता है। लेकिन जब आपके पास उतनी प्रोडक्टिविटी बॉडी में नहीं होती उतनी फोर्स को खींचने में, तब आप और ज़ोर लगाते जिससे कि बॉडी की नसें बाहर दिखने लगती हैं, ठीक है। यानी यहाँ पे एक तरीके से एक ऐसी बॉडी का प्रेजेंटेशन है जो बहुत कमज़ोर है कि उसकी बॉडी भी दिख रही है, साफ साफ दिख रही है कि एक नस दिख रही है, इतनी बॉडी उसकी कमज़ोर है। nerves यहाँ पे ये शो कर रहा है। क्लियर हो गया? हट्टे कट्टे इंसान की सारी नसें नहीं दिखाई देती, ठीक है। Trailing his nets and his nerves, यानी वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, है ना, दिख रहा है हमें यहाँ पे, ये इमेजिनेशन वे में है, पिक्चराइज डिपिक्शन यहाँ पे दिया गया, पिक्चराइजेशन का डिपिक्शन मैनर में लिखा गया है ये। और जिस तरीके से उसने बोला कि will you have her carelessly, उसने बोला ऐसा, उसके बाद ट्रेनिंग इसने अपना काम करने लगा। एज दो, अब ये यहाँ पे वो बंदा सोच रहा है, as though his words, his कौन, fisherman, एज दो हालांकि his words sanctified the purpose, दो वर्ड आया यहाँ पे, पर्पस sanctified, हालांकि उसके जो शब्द हैं जो उसने बोला will you have work, ठीक है, ये जो शब्द थे उसके वो sanctified थे। सैंक्टिफाई मतलब होता है पवित्र, हॉली, लेकिन यहाँ सैंक्टिफाई का पवित्र हॉली कोनो मतलब नहीं है, ठीक है, कोई मतलब नहीं है इसका यहाँ पे। यहाँ पे sanctified का मतलब है लीगल, सार्थक, सही, ठीक है, यानी सही साबित हो रहा है। यानी जो will you have her जो ये वर्ड है ये उसकी सिचुएशन को जस्टिफाई कर रहा है कि वो इंसान और क्या ही कर सकता है, जो खा जो जिसकी बॉडी ऐसी है, उसके पास खाना नहीं कुछ है, जाल में कोई मछली नहीं आ रही है, तो वो क्या करेगा अपनी बेटी को अगर प्रोस्टिट्यूशन में नहीं भेजेगा तो और क्या करेगा। तो यहाँ पे सैंक्टिफाई का मतलब ये है, क्लियर हो गया। और सैंक्टिफाई द पर्पस, वही पर्पस यानी प्रोस्टिट्यूशन में अपनी बेटी को भेजना, यानी having sex with someone else, ठीक है, विद हिज परमिशन वो भी। तो ये पर्पस यहाँ पे वर्ड का मतलब क्या है, सेक्सुअल पर्पस, ठीक है। sanctified the purpose, उस पर्पस को वो सार्थक साबित कर रहा था। With which he faced himself, जिस चीज़ से वो गुजर के आया है, लेकिन कुछ खास नहीं है, जिस जिस चीज़ में उसकी पूरी लाइफ बीती है, मतलब जितने उसने बच, जब से उसकी बाद बेटी थी तब से उसकी लाइफ जिस तरह बीत रही है, उसकी जो पास्ट मेमोरीज रही है वो यहाँ तक आ चुका है, इतनी ख़राब उसकी लाइफ बीती है। समझ में आया? विद ही faced himself यानी बैड सिचुएशन। चलिए ये चार लाइन हो गई। हाँ, लास्ट लाइन इस स्टेंजा की, I saw his white bone thrash his eyes, मैंने उसकी सफ़ेद हड्डी देखी। थ्रैश, थ्रैश मतलब होता है किसी चीज़ को पीटना, ठीक है, हरा देना, ठीक। His eyes उसकी आंखें, ठीक। ये हो गया नॉर्मल सा वर्ड, आप समझते हैं।
तो पहली लाइन पे हमने देखा कि उसकी जस्टिफिकेशन मिल रहा है, वो ऐसा क्यों है, कैसा है, क्यों कर रहा है, उसके हमें रीज़न मिल गया, ठीक है। ला, जो लास्ट लाइन थी इस स्टैंजा की, उसने लिखा है कि पोएट ये देख रहा है कि उसके चेहरे को, फेशियल एक्सप्रेशन को बहुत ध्यान से उसने गौर किया और उसने ये पाया कि I saw his white bone. White bone हमारे शरीर में एक ही होता है जो देखा जा सकता है, वो है दांत, ठीक है। वाइट बोन को यहाँ दांत कहा गया है। मैं उसके दांत में देखे, यानी वो जिस तरह से उसने मुझे बोला you, if you want you can have sex with her, उसने आराम से बोला, विद carelessly मैंने बोला, ठीक है, और उसके दांत साफ दिखाई दे रहे हैं, मतलब उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। बट थ्रैश his eyes, लेकिन उसका जो फेशियल यहाँ का जो एक्सप्रेशन था, लोअर जॉ अपर जॉ का मिला करके, वो उसकी आईज से मैच नहीं कर रहा, उसके आईज में पेन दिख रहा है, निराशा दिख रही है, एक हारा हुआ इंसान दिख रहा है। थ्रैश मतलब यहाँ हरा देना, यानी उसका नीचे का जो एक्सप्रेशन है ऊपर के एक्सप्रेशन से वो हार गया, सच्चाई से वो हार गया। आप समझ में आया? अच्छी लाइन थी ना, ठीक, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। यहाँ थ्रैश वर्ड समझना था, वो समझ जाते तो फिर आराम से हो जाता। Next stanza, I followed him across the sprawling sands. मैंने उसका पीछा किया नहीं, फॉलोड मैंने पीछा करना था, लेकिन मैं उसके साथ साथ गया। यहाँ पीछा से करने वाला वर्ड नहीं है, मैं उसके साथ साथ गया across the sprawling sand. Sand समझते हैं आप, क्योंकि नदी का किनारा है, नदी के किनारे की बात है, तो वहाँ पे सैंड वैंड बालू वालू होगी। स्प्रॉलिंग मतलब होता है फैली हुई, चारों तरफ फैली हुई, तो मैं उसके तरफ उसके पीछे पीछे उसके साथ साथ गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई लाइन दिक्कत नहीं थी। आगे, my mind thumping in the flesh sling. अब यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम है। मेरा माइंड यानी मेरा दिमाग, थम्पिंग, थम्पिंग, थम्पिंग माने होता है ठोकना। जब किसी को आ, कुछ फंस जाता है गले में तो हम लोग पीठ में ठोकते हैं ना हाथ से, उसे थम्पिंग बोलते हैं। क्लियर हो गया? या फिर अपने रिस्ट, इस पूरे रिस्ट का इस्तेमाल करके जो भी हम लोग मुट्ठी उट्ठी मारते हैं उसे भी थम्पिंग कहते हैं, ठीक है। तो माय माइंड थम्पिंग यानी मेरा दिमाग धधक रहा था, धमक रहा था, या आवाज़ आ रही थी। मैं भी नॉर्मल में नहीं निकाल रहा हूँ, एक्चुअल में नहीं निकाल रहा। In the flesh sling, flesh मतलब मांस, मांस का, फ्लेश स्लिंग यानी apostrophe S, flesh sling, sling मतलब होता है सपोर्ट। जब हम लोग हाथ टूट जाता है तो हम लोग जो सपोर्ट लगाते हैं कपड़े से, उसे स्लिंग कहते हैं। तो मांस का सपोर्ट, कपड़ा। कुछ समझ में आया? नहीं आया ना? चलिए हम समझते फिर से। देखिए ऐसे पढ़ते हैं ना मज़ा आता है, भले ही जितनी देर की वीडियो बन रही है, डजंट डोंट केयर। देखिए देखिए ना, देखिए ना, देखिए मुझे क्या।
आ, क्या गया, हाँ, तो यहाँ पे जब उसके पीछे पीछे जा रहा था तो उस ट्रैवलिंग को नोटिस करिए। उसको पता है वो क्या करने जा रहा है, वो उसकी बेटी के साथ सेक्स करने जा रहा था, ठीक है, विथ फादर्स मतलब परमिशन के साथ। पैसे देगा वो भले ही आ रहा, वो बात अलग है, प्रोस्टिट्यूशन का केस ही चल, मतलब प्रोस्टिट्यूशन ऐसे ही होता है। लेकिन उस रास्ते में उसके माइंड में क्या चल रहा है वो यहाँ डिपिक्शन, माय माइंड थम्पिंग, मेरे माइंड में वो जो नीड है, जो मेरे अंदर नीड है, उस चीज़ की जो आदत है, लत है, वो बढ़ रही थी, इतनी तेज बढ़ रही, the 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 की आवाज़ आई, the the की आवाज़ आ रही, इतनी तेज बढ़ रही थी वो। अब समझ में आई आपको ये लाइन, इन द फ्लैश स्लिंग, और किस चीज़ में बढ़ रही थी, इन द लिखा है ना, किस चीज़ में बढ़ रही थी, इन द फ्लैश स्लिंग। देखिए ये स्लिंग है, मैंने बताया आपको सपोर्ट है, बट स्लिंग जो बनता है वो एक कपड़े का एक नापा हुआ टुकड़ा होता है, क्योंकि मैं स्काउट बैकग्राउंड से हूँ तो मैं जानता हूँ, ठीक है। तो जो स्लिंग बनता है वो किसी बड़े कपड़े का एक टुकड़ा होता है। तो हमें क्या यहाँ पे ध्यान रखना है, टुकड़े से ध्यान रखना है, नहीं कि कोई छोटा हिस्से से ध्यान रखना है। मतलब क्या निकल रहा है, एक छोटा सा हिस्सा, भूभाग, भाग। फ्लैश स्लिंग यानी किसी बॉडी का कोई हिस्सा, कोई छोटा सा हिस्सा, यानी एक पार्ट जो सेक्सुअल हार्मोन्स के लिए आ, होता है रिस्पॉन्सिबल, चाहे वो भले लड़की का ब्रेस्ट हो या फिर उसका वेजिनल एरिया हो, कोई भी हो, तो उस पार्ट की इमेज उसके माइंड में बन रही थी, ठीक है, और उसी की थम्पिंग चल रही थी, उसी की नीड चल रही थी उसके माइंड में। क्लियर हो गया? आप समझ में आई आपको ये लाइन? आप समझ में आया ना कितना अच्छा लिखा है Jayanta Mahapatra, बहुत तगड़ा लिखे हैं, नाइनटीन सेवेंटीज़ में होने के बावजूद, ऊपर से इंडियन पोएट होने के बावजूद भी बहुत तगड़ा लिखा उन्होंने। हाँ, मुझे टाइम लगा, मतलब मैं बहुत जल्दी पढ़ता हूँ किसी पोएम को, लेकिन इसमें मुझे टाइम लगा। आगे चलते हैं, तो समझ में आ गया फ्लैश स्लिंग यानी part of a body, clear. आगे चलते हैं, होप प्ले, यहाँ होप प्ले को अंडरलाइन कर लिए, इसको यहीं छोड़ दीजिए। परहैप्स, ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट वर्ड है यहाँ पे। Perhaps in burning the house, ये अपने आप में एक वर्ड पूरा, in the burning house I lived in, ये अपने आप में एक वर्ड है। देखिए यहाँ पे चार अलग, एक पूरा मत पढ़िए, पूरा अगर पढ़ेंगे तो पूरा नौ चार बन जाएगा, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो नॉर्मल निकालते हैं, होप माने आशा, ले माने देना, अंडे देना, कुछ भी हो सकता है, देना होता है ज़्यादातर। परहैप्स माने शायद, in the burning house, house मतलब हाउस को जलाने में, I lived in जहाँ मैं रहता था, ठीक, जहाँ मैं रहा, क्लियर हो गया, या जिसमें मैं रहा। अब देखिए ये क्या इसका मतलब है, क्योंकि पहली वही लाइन में उसके माइंड में थम्पिंग चल रही है, वो जो सोच रहा है वो चल रहा है उसके माइंड में, और साथ ही साथ एक बाइसेक्ट एक थॉट चल रहा है। वो बाइसेक्ट जो थॉट है वो थॉट कंपैरिजन का है, अच्छा या बुरे में कंपैरिजन का एक थॉट चल रहा है। वो थॉट उससे अब भीतर ही भीतर कह रहा है तुम सही नहीं कर रहे हो, तुम सही नहीं कर रहे हो, तुम सही नहीं कर रहे हो। ये थॉट उससे बार बार कहीं ना कहीं भीतर उसको कचोट रहा है, और वही सेकंड लाइन बन के आती है होप, शायद मुझे आशा है, शायद ले माने यहाँ देना यानी फॉरगिवनेस, मुझे मुझे क्षमा मिल जाएगी, मुझे फॉरगिवनेस मिल जाएगी, माफ़ी मिल जाएगी, शायद मुझे माफ़ी मिल जाए, परहैप्स यानी शायद मुझे माफ़ी मिल जाए। किस चीज़ से, किस एक्शन ऑफ डूइंग से उसे माफ़ी मिलेगी, वो उसका क्या जो है वो मतलब क्या अपोजिट में क्या देना चाह रहा है कि मुझे इस चीज़ से शायद माफ़ी मिल जाए कि मैं अपना पूरा घर जला दूंगा ये काम करने के बाद, जब मैं अपने घर जाऊंगा मैं अपना पूरा घर जला दूंगा जिसमें मैं, जिसमें मैं रहता था। ये एक मीनिंग निकलती है। दूसरी मीनिंग निकलती है I lived in, देखिए ये एक है एक इमेजिनेशन जिसमें मैं रहा, यानी वो अपनी डिज़ायर की भी बात कर रहा है साथ ही साथ कि जो डिज़ायर है मेरे अंदर ये पूरा हो जाए, इसी इसके बाद मैं ख़त्म कर दूंगा, पूरा ख़त्म कर दूंगा और फिर शायद मुझे माफ़ी मिल जाए। आपने सुना होगा कि हर शराबी कहता है ये आखिरी वाला है, ये आखिरी है, ये वाला आखिरी है, इसके बाद कभी नहीं पीऊँगा। तो I lived in और बर्निंग द हाउस, नहीं बर्निंग द डिज़ायर, पूरी डिज़ायर को ख़त्म कर दूंगा। दो मतलब निकलते हैं, या तो अपने घर जाके घर पूरा जला देगा, जो भी उसने कमाया हुआ सब कुछ जला देगा, फिर उसके बाद कुछ नहीं बचेगा तो वो कुछ नहीं कर पाएगा, या तो फिर वो अपनी बर्निंग जो भी डिज़ायर है उसको वो ख़त्म कर देगा और शायद उससे उसको माफ़ी मिल जाए। क्लियर हो गया आपको? चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। हम्म, ये सोच ही रहा था वो, उसी देर में क्या हुआ, silence gripped my sleeves, silence gripped my sleeves, his body clawed at the froth. देखिए ये लाइन सारी लाइनों में सबसे टफ लाइन थी, सारी लाइनों में। अब टफ लाइन है, मैं कह रहा हूं तो थी, इसका मतलब। साइलेंस ग्रिप्ड माई स्लीव्स, चुप्पी ने मेरे बाह, बाह को पकड़ लिया था, ठीक है, ये मतलब निकला, आपको भी समझ में आ रहा होगा, नॉर्मल है। उसके बाद हिज बॉडी, उसकी बॉडी क्लॉड, यानी क्लॉड मतलब होता है एक, अ, पंजे को क्लॉ कहते हैं, ठीक है। His body clawed at the froth, froth, उसकी बॉडी पक-, पकड़ी जा चुकी थी या फिर पकड़ी गई थी एट द फ्रॉथ, फ्रॉथ माने फेना होता है। इट इज क्लियर हो गई हमें, हर एक वर्ड का मीनिंग क्लियर हो गया, लेकिन आप इसको समझना है। और हर समय जब आप पोएट्री पढ़ें तो ऊपर वाली लाइन की से वो जुड़ी होती है, हमेशा होती है, कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं होती है, ठीक है। तो वो होगी ही, ऊपर वाली लाइन को समझ के आगे चलिए।
तो पर लाइन में समझा कि वो माफ़ी मांग रहा है, वो माफ़ी मांगने की कोशिश कर रहा है मन ही मन से, ठीक है, और चल भी रहा है। लेकिन थोड़ी देर में क्या हुआ, साइलेंस ग्रिप्ड माई स्लीव्स। अब देखिए इस चीज़ को समझने के लिए, इस सेंटेंस समझने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि जब आप चोरी करने जाते हैं, ठीक है, और वो चोरी आखिरी चोरी है, <laughs> समझ में आ रहा, ये बहुत बड़ी चोरी है, हीरे जवाहरात और आखिरी चोरी है, पूरी प्लानिंग हो चुकी है, कुछ नहीं होगा, कोई पुलिस नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप एट the action moment में होते हैं, पूरा नीचे से ऊपर तक जो है डर से कांप जाते हैं और फिर दम हिला नहीं जाता। या फिर आपका जो है बोर्ड एग्ज़ाम था, याद करिए, और आपका लास्ट पेपर था, वो लास्ट पेपर था, लेकिन जिस समय आप जो है अपने स्कूल के बाहर खड़े जहाँ पे बोर्ड एग्ज़ाम लास्ट था, उससे बॉडी एकदम ठंडी हो रही होगी, तो लास्ट पेपर है तो बस ये निकल जाए किस तरह, समझ रहे हैं वो फीलिंग, समझ रहे हैं वो फीलिंग है यहाँ पे। अब समझ में आया, साइलेंस ग्रिप्ड माई लिप्स, यानी एकदम ठंडा पड़ गया था उसको, मतलब एक, एक अंदर से डर। लेकिन अब इसके बाद सेमी कॉलन क्यों यूज़ किया, क्वेश्चन अराइज करिए कि पोएट ने सेमी कॉलन क्यों लगाया, कहीं नहीं लगाया उसने, कॉमा लगाता हुआ चल रहा था, तो इसने यहाँ पे सेमी कॉलन क्यों लगाया, क्यों इतने जो है एक और डॉट एक्स्ट्रा क्यों लगाया, क्या ज़रूरत थी। Semicolon stands for two independent clause which have a same thought process, which have a link between them. वहाँ पे सेमी कॉलन आता है। ये आपको पंक्चुएशन सीखेंगे जब आप, तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी। देखिए ये चीज़ आपको नहीं पता थी ना, पता थी अगर अच्छी बात है, नहीं पता थी तो फिर आपको पता होना चाहिए था। आप ग्रेजुएशन थर्ड ईयर में हैं, अगर कोई इसमें तो सेकेंड ईयर का फर्स्ट ईयर सुन रहा हो तो भी। तो यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया पोएट ने ये बताने के लिए, ये जो सेंटेंस है, ये जो सेंटेंस है, दोनों में कुछ कॉमन तो है और वही कॉमन चीज़ हमें ढूंढनी है, ठीक है। हमने पहले सेंटेंस में क्या ढूंढा कि वो डर गया है, वो एकदम जम गया है एक तरीके से, वो अपने आखिरी कार्य को शायद वो सोच रहा है मैं ये आखिरी बार करने जा रहा हूँ, या फिर जो भी करने जा रहा है उससे थोड़ी देर पहले वो थोड़ा डर रहा है, ठीक है। His body, यहाँ पे हिज जो है वो इस-, उसके लिए नहीं आया है, वो हिज जो है fisherman के लिए आया है। His body clawed at the froth. और मुझे कैसे पता कि हिज उसके fisherman के लिए आया है, क्योंकि यहाँ फ्रॉथ की बात की गई। फ्रॉथ एक फेना है जो कि, अ, समुद्र के किनारे या फिर समुद्र में पाया जाता है, ठीक है। अब हिज वहाँ पे किसके लिए आएगा, fisherman के लिए आएगा ना। तो his body clawed at the froth. अब जिस तरीके से पोएट जमा हुआ है, ये पोएट थक गया, निराश हो गया अपने आप से, अपनी इस आदत से वो दुखी है, सेम उसी तरह वो fisherman भी दुखी है, क्योंकि जब जब वो जाल फेंकता था उसके जाल में मछली फंसती ही नहीं थी। उसके जाल जब जब वो खींचता था उसके पास फेना ही पकड़ में आता था, उसको फेना ही नहीं खाली जाल मिलता था, निराशा ही मिलती थी। तो वो वहाँ फंस गया, ये अपनी ज़रूरत में फंस गया।
समझ में आया अब आपको लाइन कि वो अप, वो अपनी भूख, वहाँ उसकी भूख थी कि उसको कुछ मिल जाए, उसको कुछ मछली मिल जाए, कुछ खाने को मिल जाए, वो उसकी भूख थी। और ये यहाँ पे इसकी भूख है, क्या सेक्सुअल डिज़ायर की भूख, कोई लड़की मिल जाए, कुछ करने को मिल जाए। तो दोनों लोग अपनी अपनी भूख की वजह से मजबूर हैं। वो अब उसकी भूख कुछ पाने की, वो वहाँ जा रहा है, और वो जो fisherman उसके आगे जा चल रहा है, वो उसकी भूख है कि उस जब वो जाए कुछ करेगा तो पैसे देगा बदले में। दोनों लोग की अपनी अपनी एक इंडिपेंडेंट भूख है जो कि दोनों के होने से पूरी होगी। मैंने कहा था ना independent clause but there have a some link between them, तो वहाँ पे सेमी कॉलन आता है। चलिए समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है अगर आपको पढ़ने में तो अच्छी बात है। आगे चलते हैं। कहाँ गया, खो गया, हाँ आ गया। हम्म, his body cloud front. आगे चलते हैं, नहीं लास्ट, लास्ट लाइन है सेकंड स्टैंजा की। His old nets, देखिए वही लिखा है, यही लिखा है, वही जो मैंने बताया आपको fisherman के बारे में। His old nets, उसका जो पुराना जाल है, हैड ओनली ड्रैग्ड, केवल वो लाता था, क्या लाता था, dragged up from the seas, वही फ्रॉथ ही ड्रैग्ड अप। ड्रैग्ड अप एक अपने आप में फ्रेज है जिसका मतलब है अनप्लीजेंट, यानी कोई एक अच्छी चीज़ नहीं है वो, अनप्लीजेंट इवेंट, एक अच्छा इवेंट नहीं है, एक अच्छा हादसा नहीं है वो, ठीक है। तो वो जो जाल लेके आता था, जो फ्रॉथ फेना बार बार लपेट के लाता था, वो एक अच्छा हादसा नहीं है उसके लिए, किसके लिए, fisherman के लिए। पॉवर्टी यहाँ शो हो रही है। आगे चलते हैं, next stanza, in the flickering dark. अब देखिए यहाँ से स्टैंजा थोड़ा डाइवर्ट हो रहा है। अब वो लोग सैंड पे नहीं है, अब वो लोग सैंड पे नहीं है। अगर वो सैंड पे होते तो फ्लिकरिंग डार्क कहाँ से लाते? आसमान है अभी तो, जो है शाम है, मतलब कि रोशनी है तभी ना सब कुछ देख रहा है सैंड वैंड, ठीक है, तो रोशनी है अभी, लेकिन तभी dark, flickering dark, flickering dark टिमटिमाना, ऐसी ऐसी डार्कनेस जो कम हो, ठीक है। In the flickering dark his lean to open like a wound. देखिए ये यहाँ पे एक वर्ड समझ में नहीं आया, कौन सा, लीन टू। वुंड माने घाव होता है, फ्लिकरिंग डार्क माने कम रोशनी, ओपन खुला जैसे कि एक घाव, ठीक है। <laughs> थोड़ा सा क्लियर होगा। देखिए यहाँ पे फ्लिकरिंग डार्क कम रोशनी तो है, ये तो क्लियर हो गया, लेकिन वो कम रोशनी किसी चीज़ के अंदर है, यानी किसी कमरे के अंदर है, किसी घर के अंदर है, ठीक। His lean to, lean to को अगर मैं हटा दूं, वहां लिख दूं his house. Lean to को बोलते हैं एक ऐसा घर की छत जो आगे की ओर लीन हो। जब वहाँ पे कोस्टल एरियाज में आप जाएंगे तो सबके घरों में लीन होते हैं, क्योंकि वहाँ पे पानी बरसता जाता है तो लीन रूफ बनाए जाते हैं ताकि पानी गिरे तो बह जाए। क्लियर हुआ? तो इसलिए वहाँ पे लीन टू है। लीन टू मतलब एक ऐसा हाउस जिसमें लीन छत हो। क्लियर हो गया आपको? चलिए दिख रही होगी पिक्चर, साथ में देखते चलिएगा।
His lean to open like a wound, और वो जो कमरा था, जो उसका घर था, जो भी उसका घर था, वो एक जब उसने खोला तो एक ओपन लाइक अ वुंड, घाव की तरह, मतलब सही नहीं था, बदबूदार था थोड़ा बहुत, और इधर उधर सामान फैली हुई थी, सब बेढंगा था, मतलब गरीब, वो एक डिपिक्शन है वुंड की, एक चोट की तरह था वो उसका पूरा कमरा, जो पूरी खोली जो उसकी थी, ठीक है, मतलब हालात ख़राब थे उसके घर के। लेकिन अब यहाँ पे जो लाइन आती है, the wind was I and the days and the nights before. देखिए यहाँ पे जो लाइन है द विंड वॉज आई, और मैं वहाँ पे एक हवा की तरह था, और मैं वहाँ पे एक हवा था। And the days and the night before, इस इस रात, इससे पहले की रात और उससे पहले के दिन में। अब क्या समझ में आ रहा है कि मैं इससे पहले भी यहाँ था, इसके रात के पहले भी मैं यहाँ था, और मैं एक हवा की तरह यहाँ पे आया हूँ, हवा के झोंके की तरह। क्या लग रहा है, क्या है, क्या होगा इसका मतलब? देखिए the days and the night before, ठीक है, उसने रातों दिनों मेहनत की, उसने बहुत मेहनत की, रातों दिनों मेहनत की, यानी रिपीटिशन, यानी लगातार। तो the days and the night before का मतलब पूरे का मतलब क्या हुआ, किसी चीज़ का रिपीटिशन हो रहा है, बार बार हो रहा है, बार बार हो रहा है। क्लियर हो गया आपको? अब पहले पढ़ते हैं इसका, द विंड वॉज आई, और मैं वहाँ पे हवा की तरह था, मतलब कि इस बार मैं मेरा आगमन था, इस बार मैं आया था वहाँ पे। एक हवा, मतलब हवा क्या हुआ कि यहाँ हवा का सेंस हुआ, जब वो आया तो दरवाज़ा खुला, है ना, चाहे उसको आप दरवाज़ा खोलने का सेंस लीजिए, चाहे आप उसको पैसे की अर्निंग के सेंस में ले लीजिए कि इस बार मैं आया था और इससे पहले भी बहुत लोग आ चुके हैं वहाँ पे। समझ में आ गया? आगे चलें, ठीक। Palm fronds scratched my skin inside the shack. देखिए पाम मतलब तो गादी होती है, ठीक है, और पाम मतलब पाम ट्री, नारियल वाले का जो भी होता है, वो भी कोस्टल एरियाज में जो होते हैं तो उसको ही बोलते हैं पाम। तो फ्रॉन्ड्स मतलब होता है ऐसी पत्ती जिसमें नोकदार हो, तो यहाँ पाम फ्रॉन्ड्स का मतलब हो गया नारियल की नोकदार वाली पत्तियाँ जो होती है, उसके बाद खजूर, नॉन नारियल, खजूर, ठीक है, उसकी पत्तियों की यहाँ बात हो रही है। स्क्रैच्ड माई स्किन, उसने मेरी स्किन को स्क्रैच कर दिया। देखिए आपको फोटो रोड दिख रही होगी, उसने मेरे स्किन को स्क्रैच कर दिया। यहाँ क्या मतलब हुआ, क्यों मेंशन किया, मतलब पोएट ने इतना इंसिस्ट क्यों लिया, इतना तो डिपिक्शन दे ही रहे थे शुरुआत में, क्यों उन्होंने जो एक और पत्ती वत्ती ये भी मेंशन किया। देखिए जब आप क्वेश्चन अराइज करते हैं तब आप पोएट के माइंड में घुसते हैं। अभी आप समझेंगे इसका क्या मतलब, इसका क्या मतलब था। आप ये भी पूछते हैं कि यार पोएट ने ये क्यों लिखा, आप ये सोचिए ना, उसको ये लिखने के लिए एक और लाइन बनानी पड़ी ना।
तो वो यहाँ से ये शो करना चाहता था कि इससे पहले कि वो इनसाइड द शैक होता, वो कमरे में घुसता, शैक में झोपड़ी, वो जाता अंदर, मतलब पूरा अंदर जाने से पहले उसके हाथ में वो पत्तियों ने स्क्रैच किया, यानी indication to not to do, एक तरह का इंडिकेशन था नेचर से, यानी प्रकृति से कि ऐसा मत करो। आप समझ में आया आपको ये लाइन अच्छी थी? ठीक, आगे चलते हैं। An oil lamp splayed the hours bunched to those walls. ये यहाँ पे क्या है कि एक एन, एक, एक एन मतलब एक, ऑयल लैंप मतलब लैंप, ठीक है, चिमनी टाइप वाला, पुराने, पुराने समय वाला। स्प्लेड द आवर्स, स्प्लेड माने होता है खींचना, किसी को खींचना, द आवर्स यानी घंटे, बंच टू those walls. अब समझ नहीं आया, बंच माने गुच्छा होता है, उन दीवालों में, उन दीवालों में कुछ गुच्छा जैसा कुछ है, घंटे क्या गुच्छे जैसे हैं वहाँ पे, क्या लग रहा है थोड़ा सा? हाँ भी मैं तो वीडियो को पाँच मिनट ख़त्म कर दूँ, लेकिन नहीं, समझिए। The oil lamps played the hours, जब वो घुस गया अंदर तो उसकी पहली नज़र किस पे गई? दीवालों पे गई, चीज़ों पे गई। एक वहाँ पे लैंप रखा हुआ है, लैंप देखा, ऊपर देखा, अच्छा पूरी जगह देखा, तब उसने सोचा कि एक लैंप है जिसने स्प्लेड द आवर्स, यानी घंटों तक जलता है ये। कैसे पता किया होगा? क्योंकि हर एक जगह कालिक थी, हर एक जगह, मतलब उस लैंप को कभी इधर रखा गया, कभी उधर रखा गया, कभी उधर रखा गया। समझ में आया? वो घंटों तक वो जलता तो है, जला के रखा भी जाता है, और हर जगह उससे दाग बने हुए हैं। लैंप जलता है तो ऊपर काली लगती है ना। Bunches to the those wall, गुच्छों की तरह मतलब जमा पड़ा है पूरा। बंचेस माने एक जमा, यहाँ बंचेस गुच्छा नहीं है, यहाँ जमा, जमा होने से है। Bunches, bunches to those walls, हर जगह काली दीवारों में काली पड़ी हुई है, मतलब पॉवर्टी की टाइमलाइन को भी नीचे ले जा रहा है वो, और भयंकर गरीबी दिखा रहे हैं। मेरे ख्याल से ये मतलब है, आपके ख्याल से क्या मतलब है आप डिस्क्रिप्शन में टाइप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पोएट कहने का मतलब है कि उस लैम्प से उसने समझा कि उस लैम्प को हर एक जगह उठा के रखा जाता है, स्प्लिट दार्स मतलब घंटे तक चलता है वो, और वही जलता है केवल उस घर में, और उसको कहीं भी, भी रखा जाता है और कोई ऑप्शन नहीं है वहाँ पे लाइटिंग का, ठीक है। Over and over, bar and bar, हर बार बार बार, देखो ये वो लाइन थी कि हर एक जगह उसको रखा, बार बार रखा गया है, लेकिन उस लैम्प के जलने की वजह से स्टीकी सूट, जो स्टीकी सूट, जो चिपचिपा सूट मतलब होता है कालिक, वो हर जगह, और उसकी महक भी होती है, एक तो चिपचिपाता भी है और दीवार चिपकता है, प्लस एक स्मेल, स्मेलिंग भी छोड़ता है, वो फ्रेगनेंस भी होती है, इसके अंदर एक स्मेल होती है, और वो स्मेल यहाँ पे पोएट के लिए डिस्टर्बिंग है।
Over and over the sticky soot crossed, crossed को अगर मैं हटा के वहाँ डाइवर्जन लिख दूँ तो पूरा वर्ड क्लियर हो जाएगा। सूट डाइवर्ट द स्पेस की जगह मैं लिख दूँ थॉट, स्पेस जगह क्या लिख दूँ मैं, थॉट। तो देखिए मैं, मैं फिर से पढ़ता हूँ, over and over the sticky smell divert the thought of my mind. Clear हो गया कि वो जो था, क्या कहते हैं, स्मेल थी, उसकी वजह से जो मैं यहाँ करने आया था उससे मेरा माइंड डाइवर्ट हो रहा है, क्योंकि थम्पिंग चली रही थी उस समय, रेत तो रेत जब रेत पे चल रहा था वो, अब वो कमन जब खड़ा है तो उसके वहाँ के माहौल से उसका माइंड डाइवर्ट हो रहा है, उसे कह रहा है वो cross the space of my mind. समझ में आ गया आपको? ठीक। अब उसी जब ये सब कुछ हो रहा था उसके साथ, तभी उसने क्या सुना, I heard him से, मैंने उसे कहते हुए सुना, my daughter she is just fifteen, ये मेरी बेटी है, ये जस्ट अभी फिफ्टीन की हुई है। देखिए शी इज जस्ट फिफ्टीन, ये जानबूझ के बोला हुआ सेंटेंस है। कोई भी फादर अपनी बेटी की एज क्यों बताएगा? अगर उसे प्रोस्टिट्यूशन में ही अगर उसको डालना है तो प्रोस्टिट्यूशन में एज बताने की ज़रूरत है? ज़रूरत है। प्रोस्टिट्यूशन वाली फील्ड में जिसकी जितनी ज़्यादा कम एज होती है, मतलब जितनी कम एज होती है उसका रेट उतना ज़्यादा हाई होता है, डिमांड उतनी ज़्यादा होती है। अच्छा मुझे कैसे पता? ठीक है पढ़ा था, ठीक है, और कुछ मत सोचना, हद है, ठीक है, ये होता है। ठीक है, प्रोस्टिट्यूशन में जितनी जिसकी कम एज है उसकी डिमांड उतनी ही ज़्यादा होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। शी is just turn fifteen, ये अभी पंद्रह साल की हुई है। फील हर, यहाँ पे फील हर एक अपने आप में इंडिपेंडेंट वर्ड है कि feel her, do whatever you want to do, ये पूरा एक वर्ड था फील हर की जगह पे। Feel her, I will back soon. I will back soon का मतलब ये हुआ कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ, तुम्हें जो करना करो, मतलब giving giving him permission to do what he wants to do to his daughter. समझ रहे हैं अब आप? I will be back soon, मैं जल्द ही वापस आ जाऊँगा। Your bus leaves at nine, तुम्हारी जो बस है वो नौ बजे चली जाएगी। नहीं, ये मतलब नहीं था। <laughs> Your bus leave at nine, तुम्हारी बस नहीं है यहाँ पे, your bus leaves at nine, ये पूरा एक फ्रेज है जिसका मतलब तुम्हारे पास इतना वक्त है, यानी नौ बजे तक का तुम्हारे पास वक्त है, नौ बजे तक तुम यहाँ पे रह सकते हो। आप समझ में आया आपको? चलिए आगे चलते हैं। जब उसने ये सुना, एक तो उसकी पूरी लाइफ में मुझे ऐसा लगता ही नहीं है कि जिसका भी पोएट ने डिपिक्शन दिया यहाँ पे, जिस भी बंदे का दिया, उसकी लाइफ में ऐसा कोई केस आया होगा कि ऐसी लड़की होगी जिसमें जो है उसका पिता उसे लेकर के आ रहा है, ऐसा कोई केस ही नहीं आया। और इसी वजह से ये लाइन आने वाली है, the sky fell on me, मेरे ऊपर आसमान टूट पड़ा। मतलब एक पिता कह रहा है उसी बेटी के साथ करो जो करना है, समझ रहे हो कि वो भी एक थोड़ा एजड है या जो भी एज में है, तो उस चीज़ को ऐसा उनकी जगह रख के देख रहा होगा।
The sky fell on me, मेरे पास आसमान टूट पड़ा। The and a father's exhausted wail, देखिए फादर को ही उसने नोटिस किया, उस fisherman को नोटिस नहीं किया उसने, उसने पिता को नोटिस किया, एक हारे हुए पिता को नोटिस किया। एंड फादर्स एग्जॉस्टेड, एक एग्जॉस्टेड मतलब निराशा, थका हुआ, हारा हुआ। विल, यहाँ पे जो है एग्जॉस्टेड विल का मतलब हुआ psychologically and physically worn out, दिमाग से भी शरीर से भी हारा हुआ। उस इंसान को उसने वहाँ पे गौर किया जब उसने कहा कि I am coming back soon, your bus at leave nine, तब उसने वहाँ पे उसको गौर किया। अब वो आगे देख रहा है, चला गया पिता। लॉन्ग एंड लीन, लंबी और पतली, लीन मतलब स्किनी, पतली। Her ears were cold as rubber. अगर मैं सेंटेंस को बाद में पढ़ूं, पहले इस पे आते हैं। लॉन्ग एंड लीन, एक तो लंबी थी वो लड़की जो भी वहाँ पे खड़ी थी, और लीन थी। लीन मेंशन करने का रीज़न ये है कि वो खाना ना उसको नहीं मिलता था, वो लीन बहुत दुबली पतली थी, ठीक है। अब उसी इसी लीन वर्ड को क्लियर क्लैरिफाई करते हुए लिखा है यहाँ पे, हर ईयर्स, उसके जो साल थे, हर ईयर्स वर यानी पास्ट वाले साल, हर ईयर्स वर कोल्ड, ठंडे गए हैं, एज रबर, एक गेटिस की तरह। अब गेटिस की तरह ठंडा क्या होता है, समझ में नहीं आया ना, चलिए समझाते हैं। देखिए रबड़ का यहाँ मतलब है स्टिची, मतलब एक रबड़ जो होता है सॉलिड होता है, वो स्टिची होता है, बाद में फिर वहीं वापस आ जाता है, फिर खींचोगे फिर वहीं वापस आ जाएगा, यानी सिचुएशन चेंज ही नहीं हो रही है, जो उसकी सिचुएशन पहले थी वही आज भी है। आप समझ में आया यहाँ पे रबड़ का क्या मतलब है। कोल्ड का यहाँ मतलब है एक हार्श, ठंडा, ठंडा एक हार्श होता है, उस पर आप सरफेस पे आ, हाथ रख के कोल्ड पे आपको आराम नहीं महसूस होगा। जब हम लोग विंटर सीजन पढ़ते हैं तो खाने को सेव करते हैं ताकि गर्मी में बचा सकें, गर्मी के लिए खाना बचा सकें, ठीक है। तो जब विंटर आ रहा होता है तो हम लोग खाना सेव करते हैं कि विंटर में कहीं में काम करने मन नहीं करता। तो ये वही चीज़ है कि उसकी पूरी लाइफ कोल्ड गई है, पूरी पूरी कोल्ड गई, उसे अपने खाने के लिए बहुत कुछ आ, सहना पड़ा है। तो यही वो line I, her ears were cold as rubber, उसके पूरे जितने पीते हुए साल आ रहे थे सब के सब अभी तक ख़राब ही चल रहे हैं, कोई भी उसमें से सही नहीं गया कि उसको खाने को मिला हो सही से उसे, या फिर इस सब प्रोस्टिट्यूशन के केस में ना जाना पड़ा हो, ये सब ना करना पड़ा हो। उसके मुझे लगता है अच्छी लाइफ ही नहीं उसकी शुरुआत से रही है। ये उस पोएट का थॉट है। She open her wormy legs wide, यहाँ देखिए ओपन मतलब खोलना, हर उसके वॉर्मी का यहाँ मतलब है, वॉर्म मतलब होता है केचू, केचुआ, लेकिन यहाँ केचुआ नहीं है। वॉर्मी मतलब होता है पतले, यहाँ भी वॉर्मिंग मतलब वही है लीन वाला, लेकिन यहाँ वॉर्मी का मतलब है बुरे, बुरा, थोड़ा बेकार। वॉर्मी लेग्स वाइड, उसने अपने दोनों टांगों को चौड़ा किया, ठीक है।
To make her physical contact, ठीक है। She open her wormy legs wide. अब देखिए ये जो लाइन है, I felt the hunger there. अब वहाँ पे वो क्या सोच के आया था पूरा रास्ते भर में और झोपड़ी के अंदर आते हुए, अब वो समय क्या बोल रहा है कि I felt the hunger there, मैंने वहाँ पे एक भूख को महसूस किया। अब वो भूख कौन सी है, पोएट की भूख है या फिर fisherman वाली भूख है? यहाँ पे fisherman वाली भूख है, यानी उस लड़की की भूख है, वो लड़की की भूख है, वो खाने वाली भूख है, यहाँ पे और लस्ट वाली भूख नहीं है। I felt the hunger there, मैंने वहाँ एक भूख को महसूस किया। The other one, दूसरी भूख, वो दूसरी भूख थी। The fish slithering, slithering मतलब होता है जिग जैग पैटर्न, यानी घूमना। The fish slithering turning inside, उसके पेट में, अ, फिश घूम रही थी। हाँ, सच में नहीं घूम रही थी <laughs> मतलब कहने तरीका है कि चूहे पेट में कूद रहे हैं ना, तो वैसे वाला वहाँ फिश का यूज़ किया गया, क्योंकि वो लोग जो है कोस्टल एरियाज में रहते हैं, तो वहाँ चूहा नहीं, वहाँ फिश मिलती है, तो फिश सिंबलिज टू फूड, ठीक है, तो वहाँ पे उसको खाने को दर्शाया जा रहा है। तो यहाँ पे लास्ट लाइन में पोएट को ये महसूस होता है कि वो एक उसका Hunger था और एक उन उस परिवार का Hunger था, और दोनों Hunger एक दूसरे पे डिपेंड थे, और फिर उसे ये महसूस होता है कि उसे सब नहीं करना चाहिए था, ठीक है। यहीं पे पोएम को एंड कर दिया Jayanta Mahapatra ने, पता नहीं क्यों किया, दो तीन और लाइन मेंशन कर सकते थे। तो अब यहाँ पे एक चीज़ जो निकल के आती है वो ये कि India is not just poor by money, it is also poor by morals, because the basic moral of human being to realize that women are responsible is for creation of world which is wiped out. Wiped out मतलब हमारे माइंड से साफ कर दिया गया, wiped out of our minds. It is same that we have forgotten women are not toys to be meant for sexual gratification or satisfaction of men. They are the same, they are the creator of entire human race. मुझे नहीं लगता किसी भी लड़की की हालत इतनी ख़राब होगी। अगर लड़कियां वीडियो देख रही हैं तो अपने आप से क्वेश्चन करिए कि आपकी हालत क्या इतनी ख़राब है? नहीं ना। अब जो मैंने क्वेश्चन बोला था शुरुआत में कंपैरिजन का, यहाँ पे Jayanta Mahapatra ने इस पोएम के थ्रू सेक्सुअल नीड को दिखाते हुए एक भूख को दिखाया है और वहाँ पे एक लड़की को स्लेव बनाया है, मतलब एक डिपिक्शन दिखाया है उस सोसाइटी का जो एक लड़की के जेंडर को स्लेव बनाते हैं, एक स्लेव की तरह इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और, और उनको एक फिजिकली एक टॉय की तरह मैं समझते हैं। एक ये था। और एक कमला दास जी ने जो है इंट्रोडक्शन में ये बताया था, freedom of girls, whatever she want she have to be right to do, उनके पास भी अधिकार है कि वो उसको कर सकती हैं। उन्होंने राइट्स को लेके बात की थी, यहाँ पे जो एक स्लेवरी की बात की गई है। तो इस तरीके से दोनों ये कनेक्टेड करती हैं एक ही बात पे कि औरतों के साथ कैसा कैसा बर्ताव किया गया था। हालांकि दोनों पोएम में कंपैरिजन काफ़ी अच्छी एक वीडियो बन सकती है, but it takes time to make me effort. Anyways, आपको पोएम कैसे पढ़ पढ़ के कैसा लगा कमेंट करिए। मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मैं आपको पोएम पढ़ाने के बजाय आपको ये सिखा सकूँ पोएम पढ़ा कैसे जाता है, ठीक है। मुझे लगता है मैं इस चीज़ में कामयाब रहता हूँ। मिलते हैं फिर फिर किसी और पोएम में, किसी और वीडियो में। टाटा।